वैसे तो कई सारे बच्चे ऑलरेडी नवंबर 16 का इंतजार कर रहे हैं, जहां उनका 2025 सेकेंड intake Airforce exam इंतजार कर रहा है। दिवाली के बाद होने वाले इन एग्जाम्स की खासियतें कुछ अलग होगी, जहां एक तरफ बच्चे ऑलरेडी पहले कॉन्फिडेंस में बैठे हुए थे, ये एग्जाम जो पोस्टपोन हुआ, लेकिन इसके खातिर अब आपको इतना ध्यान देना है कि दिवाली हॉलीडेज आपके किसी भी कीमत पे एग्जाम्स को अफेक्ट नहीं करनी चाहिए। आप रेगुलर मॉक टेस्ट दीजिए और रेगुलर प्रिपरेशन करिए। लेकिन हाँ, वो जो बच्चे छूट गए हैं, जिन्होंने 2025 का सेकेंड intake फॉर्म नहीं भरा है, वो अब क्या करें, उनके लिए अगले साल क्या अपॉर्चुनिटीज आ रही हैं, कितनी वैकेंसी आ रही है और क्या-क्या MKC उनके लिए करने वाले हैं न्यू बैचेस के लिए, ये सारे ऑफर हम डिस्क्लोज करने वाले हैं इस वीडियो में। तो जानने की बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी होगी आपके मन में कि ये ऑफर, ये वैकेंसी, ये अभी तो गया, लेकिन अब हम अगले के लिए कैसे प्रिपेयर करें, हम कब किस समय से फॉर्म भर सकते हैं या क्या एग्जाम डेट होगा जिसके बाद हमें अपनी प्रिपरेशन और स्ट्रॉन्ग करनी, कितनी वैकेंसी आएगी, ये सारे डाउट मैं इसमें क्लियर करने वाली हूँ आपके। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात कि ये वैकेंसी आ कब रही है, तो वैकेंसी के लिए बच्चों के दिमाग में एक पहले से क्राइटेरिया भी बना होना चाहिए कि कभी भी किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन वैकेंसी आने के बाद नहीं शुरू होती। आपका एक माइंडसेट होना चाहिए। आपको पता है कि साल भर में दो बार एयरफोर्स के एग्जाम होने वाले हैं, सिक्स सिक्स मंथ के गैप में ये फॉर्म्स आते हैं और रेगुलर इनकी भर्ती प्रॉपर तरीके से की जाती है, जिसमें कोई भी if but नहीं है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको वैकेंसी या नोटिफिकेशन का इंतजार नहीं करना। ये सबसे बड़ी गलती होती है जिसकी वजह से आपके एग्जाम्स हमेशा रुक जाते हैं। आपको अपनी प्रिपरेशन को हमेशा बूस्टअप करना है और दिमाग में एकदम माइंडसेट बना के रखना है कि वैकेंसी तो आएगी ही आएगी। आपको फाइट करना है केवल और केवल एक वैकेंसी के लिए, एक सीट के लिए, तो आप उसके लिए प्रिपेयर्ड रहिए। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात कि 2025 का फर्स्ट intake एग्जाम की फॉर्म डेट जब आया था वो 17 जनवरी को एप्लीकेशन बिगिन हो गया था। लास्ट डेट था 2 फरवरी में 11 तारीख को और एग्जाम डेट था मार्च में, 17 मार्च से एग्जाम डेट आपके शुरू हो गए थे और रिजल्ट आ गया था अप्रैल में। मतलब आप देख रहे हैं कि लगातार एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हुआ, लास्ट डेट एक मंथ का इन्होंने एक टाइम दिया, मार्च में एग्जाम कराया और अप्रैल में उसका रिजल्ट भी आ गया। अगर हम सेकेंड intake की बात करें तो जुलाई 8 को एप्लीकेशन इसका भरा गया, साथ ही साथ लास्ट डेट मतलब एक मंथ का टाइम अप्रॉक्सीमेटली देते हैं तो अगस्त में इसका लास्ट डेट था, लेकिन एग्जाम होगा अब नवंबर में। यहाँ पे बच्चों को एक मंथ का गैप कहीं ना कहीं मिल गया, लेकिन आप इस प्रोसीजर को समझिए कि एयरफोर्स कितनी फ्रीक्वेंट है अपने एग्जाम्स को लेकर, अपने फॉर्म्स को लेकर के, with in 2 to 3 months में वो सारी वैकेंसी को क्लियर कर देती है। लेकिन अगर हम अब बात करें फर्स्ट intake 2026 की, तो इसका नोटिफिकेशन आ जाएगा लास्ट या मिड दिसंबर में, दिसंबर में फॉर्म आएगा। सेकेंड वीक ऑफ जनवरी में इसके एप्लीकेशन फॉर्म भरने शुरू हो जाएंगे। लास्ट वीक ऑफ मार्च में इसकी एग्जाम डेट होगी और आप देख सकते हैं कि इसका एक्सपेक्टेड रिजल्ट भी अगर हम प्रीवियस प्रोसीजर देखें तो अप्रैल मई में कहीं ना कहीं इसका रिजल्ट आ जाएगा। मेन है वैकेंसी कितनी है, तो इस बार मेजर वैकेंसी ध्यान देने लायक है कि 5000 प्लस वैकेंसी आएगी। ये एक ह्यूज वैकेंसी है बच्चों, क्योंकि एक साल में दो बार एयरफोर्स का एग्जाम होता है और इस बार 5000 वैकेंसी, जिसमें आपका सपना होना चाहिए कि इस बार तो हम वर्दी लेकर के ही रहेंगे। तो अपने में पूरा प्रोसीजर एकदम क्लियर हो जाना चाहिए आपके दिमाग में कि कब और कैसे वैकेंसी आ रही है।
और एज क्राइटेरिया, अगर हम 2025 के सेकेंड intake के एज क्राइटेरिया देखें तो 3 जुलाई 2004 से लेकर के 3 जनवरी 2008 के बीच में थी। 2026 के जो एज क्राइटेरिया है वो है 3 जनवरी 2005 से लेकर के 3 जुलाई 2008 के बीच में। तो गेट रेडी एस्पिरेंट्स, आपके सामने आपका एग्जाम इंतजार कर रहा है जो आपके लिए बहुत ही क्रूशियल होने वाला है, आपके सपने आपके परिवार को पूरा फुलफिल करेगा। अब आप कॉम्पिटिटिव फेज के एज में आ चुके हैं और अपनी प्रिपरेशन को बूस्टअप करिए। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि एयरफोर्स के एग्जाम की जब हम बात करते हैं तो दो सेक्टर आते हैं, एक एक्स ग्रुप आता है और एक वाई ग्रुप आता है। एक्स ग्रुप उन बच्चों के लिए है जो भी साइंस स्ट्रीम से हैं। अब एकेडमिक क्वालिफिकेशन क्या है इसके बारे में हम जानते हैं। साइंस स्ट्रीम से क्या मतलब है हमारा, ऐसे बच्चे जिन्होंने टेन प्लस टू पास किया हो मैथ्स, फिजिक्स और इंग्लिश से, और मिनिमम उनके फिफ्टी परसेंट मार्क्स हो आ, सारे सब्जेक्ट में, ओवरऑल एग्रीगेट मार्क्स फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा होने चाहिए क्लास ट्वेल्थ में, और इंग्लिश में अकेले फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा होने चाहिए, मतलब इंडिविजुअल सब्जेक्ट की बात हो रही है। या फिर आपके पास होना चाहिए तीन साल का इंजीनियरिंग डिप्लोमा, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल या electronics, automobile, computer science, instrumental technology, information technology, जिसमें आपके 50% ओवरऑल परसेंटेज होने चाहिए और इंग्लिश में आपके अलग से 50% मार्क्स होने चाहिए। 50% का मतलब है कि अगर आपका 100 मार्क्स का पेपर था तो आपके 50 मार्क्स से ज़्यादा होने चाहिए, अगर आपका 80 मार्क्स का पेपर था तो आपके 40 मार्क्स से ज़्यादा होने चाहिए अकेले इंग्लिश में, और ओवरऑल आपका जो ग्रेजुएशन का परसेंटेज है वो 50 प्लस होना चाहिए। या फिर आपने टू इयर्स वोकेशनल कोर्स किया हो with non vocational subjects, physics और मैथ्स आपके रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से होना चाहिए, जिसमें भी आपके 50% ओवरऑल परसेंटेज होने चाहिए और इंग्लिश में 50% इंडिविजुअल परसेंटेज होने चाहिए। अदर देन साइंस की बात करें, यानी कॉमर्स और आर्ट्स स्टूडेंट्स की अगर हम बात करें, वो वाई ग्रुप का फॉर्म भर सकते हैं। हालांकि वाई ग्रुप का फॉर्म जो है वो साइंस स्ट्रीम वाले भी भर सकते हैं, लेकिन वाई ग्रुप के लिए eligibility क्या है वो हम देख लेते हैं। टेन प्लस टू पास होना चाहिए, फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए और इंग्लिश में भी फिफ्टी परसेंट सेपरेट मार्क्स आपके होने चाहिए। Two years vocational course with minimum fifty percent aggregate and fifty percent in English, ये आपकी एकेडमिक क्वालिफिकेशन हो गई। आगे की बात करें तो ऑनलाइन और ऑफलाइन कोर्सेज दोनों में ही चल रहा है दिवाली सेल। अब भरपूर इस ऑफर का फायदा उठाइए घर बैठे ही, ताकि आफ्टर दिवाली आप अपने ट्रैक पे आ जाएं और एग्जाम के लिए पूरी अच्छी तरह से प्रिपेयर हो जाए। वर्दी को सोचना और उसको हासिल करना, इससे पहले आपके सामने होते कई सारे कदमों की दूरी, उन कदमों की दूरी को तय कराने के लिए Major Klashi Classes आपके सामने हैं, जो आपको एक लिमिटेड ऑफर और एक लिमिटेड प्राइस में आपके सपने को पूरा करेगा। तो बेसिकली ऑफर क्या चल रहा है, जहां पे हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन की गारंटी आपको मिलेगी। ऑनलाइन में चल रहा है अप टू फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट और ऑफलाइन में चल रहा है दस हजार रुपए का डिस्काउंट, जहां पे एक परफेक्ट टीम आपको हर एक सब्जेक्ट के लिए परफेक्टली गाइड करेगी, जो आपके सपने को वाकई में पूरा करके दिखाएगी। हेल्पलाइन नंबर आपके सामने है हमारा nine six nine six double three double zero double three. यहाँ पे written exam, physical phase two की भी साथ साथ प्रिपरेशन होगी, मेडिकल की फैसिलिटीज दी जाएगी और ट्रेनिंग की भी फैसिलिटीज, मतलब एक कॉम्बो जो आपके पूरे सपने को पूरा करेगा।
ठीक है, तो I hope ये सारा क्राइटेरिया आपके दिमाग में एकदम क्लियर हो गया है। तो ऑफर को अवेल करें। हैप्पी दिवाली, जय हिंद, जय भारत।